brahmos के बाद पिनाका तोड़ने वाला है एक्सपोर्ट के सारे रिकॉर्ड। pinaka rocket पर भारत कर रहा है एक और नया एक्सपेरिमेंट। आर्मेनिया के बाद अब नए पिनाका पर टूट पड़ेंगे दर्जनों देश। भारतीय सेना में शामिल होने आ रहा पिनाका का नया अवतार। भारत के दो दुश्मन हैं, चीन और पाकिस्तान। भारतीय सेना को इन दोनों दुश्मनों के खिलाफ एक जियोग्राफिकल दिक्कत का सामना करना पड़ता है। दरअसल बॉर्डर के जिन इलाकों में इन मुल्कों से भारत का तनाव है, उन इलाकों में ऊंचे पहाड़ हैं। ऐसे में सेना के लिए जंग में तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, खासकर तब जब दुश्मन ऊंचाई पर होता है। इसके लिए भारत को रूसी रॉकेट लॉन्चर का इस्तेमाल करना पड़ता था, लेकिन अब भारत ने अपना स्वदेशी रॉकेट लॉन्चर पिनाका तैयार कर लिया है, जिसका सेना इस्तेमाल कर रही है। कारगिल की जंग में ये सिस्टम भारतीय सेना के लिए बेहद कारगर साबित हुए हैं। इनकी इसी ताकत की वजह से अर्मेनिया ने इस सिस्टम को भारत से खरीदा था, लेकिन भारत अब इनकी ताकत में भयंकर इजाफा कर रहा है, जबकि पहले से इस्तेमाल हो रहे वर्जन का एक्सटेंडेड वर्जन सेना में शामिल किया जा रहा है। पहले से ही ये हथियार बेहद डिमांडिंग है और अब इसकी क्षमताओं में इजाफे के बाद ये एक्सपोर्ट के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगा। एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट में ब्रह्मोस से भी आगे निकल जाएगा। तो आइए जानते हैं पिनाका के इस नए अवतार की ताकत, क्षमता और दमखम के बारे में। चवालीस सेकंड में बेहतर रॉकेट दाग कर दहला देता है दुश्मनों के दिल। 38 किलोमीटर की रेंज में आने वाली हर चुनौती को करता है राख। अब नया वेरिएंट 300 किलोमीटर की रेंज में दुश्मनों का करेगा सफाया। pinaka rocket launcher से पहले भारत रूस के लॉन्चर्स पर डिपेंड था। अभी भी रूसी लॉन्चर्स सेना में तैनात हैं, लेकिन पिनाका के नए वेरिएंट के आने के बाद रूसी लॉन्चर्स को रिप्लेस किया जा सकेगा, जबकि ये भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट में भी गेम चेंजर साबित होगा। पिनाका का नया वेरिएंट भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट को कितनी ताकत देगा, इस बारे में हम आगे बात करेंगे। लेकिन इससे पहले हम आपको ये बताना चाहेंगे कि पिनाका की ताकत में कितना इजाफा किया गया है। अगर हम मौजूदा पिनाका की बात करें तो पिनाका की मार्क क्षमता 38 किलोमीटर है और एक साथ पूरी बैटरी दागने पर यह दुश्मन के 8 मीटर के इलाके को पूरी तरह से तबाह कर देता है। पिनाका की एक बैटरी में छह फायरिंग यूनिट यानी लॉन्चर होते हैं और एक लॉन्चर में 12 ट्यूब होती हैं, यानी कि एक बैटरी में बेहतर रॉकेट होते हैं और केवल 44 सेकंड में ये सारे रॉकेट लॉन्च हो जाते हैं। लॉन्चिंग के तुरंत बाद लॉन्चर अपना लोकेशन बदलते हैं और इन्हें दोबारा हमले के लिए तैयार किया जा सकता है। डीआरडीओ इसकी रेंज में इजाफा कर चुका है। इसकी रेंज 75 किलोमीटर से ज्यादा है, जो कि मौजूदा रेंज से दोगुनी है। पिनाका का ये वेरिएंट रूसी स्मर्च के बेहद करीब पहुंच जाएगा। स्मर्च भारतीय सेना में सबसे लंबी मार करने वाले रॉकेट लॉन्चर है। इनकी मार्क क्षमता है 90 किलोमीटर की है। भारतीय सेना फिलहाल रूसी Smerch multi barrel rocket launcher की तीन रेजिमेंट, ग्रैड की पांच रेजिमेंट और स्वदेशी पिनाका की चार रेजिमेंट इस्तेमाल कर रही है। भारतीय सेना अब पिनाका के एडवांस वर्जन का बड़ा करार करने वाली है, लेकिन डीआरडीओ पिनाका के कई वेरिएंट तैयार कर रहा है। सबसे एडवांस वेरिएंट की रेंज 120 से 300 किलोमीटर तक होगी। पिनाका एम के तीन पिनाका सिस्टम का सबसे घातक वेरिएंट है। इसका निर्माण शुरू हो चुका है। पिनाका एम के थ्री के दो वेरिएंट्स तैयार किए जा रहे हैं, जहां पहले वेरिएंट्स की क्षमता 120 किलोमीटर तो दूसरे वेरिएंट्स की क्षमता 300 किलोमीटर है। चीन ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास 300 किलोमीटर की मारक क्षमता वाले रॉकेट लॉन्चर खड़े किए हुए हैं, जिनके जवाब के लिए स्वदेशी Pinaka M K three rocket launcher अब तैयार है। तीसरे वेरिएंट में और भी कई क्षमताओं का विकास किया गया है। इसकी स्पीड दुश्मनों के लिए मौत साबित होती है। ये सत्तावन सौ सत्तावन किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से टारगेट को तबाह करता है, यानी कि पलक झपकते ही दुश्मन को नेस्त नाबूद करने की काबिलियत रखता है। इसकी स्पीड इतनी है कि ये केवल एक सेकंड में एक दशमलव छह एक किलोमीटर की स्पीड से हमला कर सकता है। इसे किसी भी मौसम में चलाया जा सकता है। 24 टेस्ट किए जा चुके हैं, जिनमें इसकी ताकत ने एक्सपर्ट्स को हैरान कर डाला है। ये भारतीय सुरक्षा बलों की ताकत बढ़ाने के साथ साथ डिफेंस एक्सपोर्ट में भी बवाल मचाएगा। पिनाका सिस्टम की पहले ही दुनिया भर में हो रही ताबड़तोड़ डिमांड, अब नया घातक वेरिएंट भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट में मचा देगा बवाल। पिनाका सिस्टम का पहला वेरिएंट ही तमाम देश खरीदने को बेताब हैं। अर्मेनिया ने भारत से इसे हासिल किया है, जबकि तमाम दूसरे देश भी इसे हासिल करना चाहते हैं, लेकिन इसकी बढ़ी हुई रेंज भारत के डिफेंस में बवाल साबित होगी। 120 से 300 किलोमीटर की क्षमता वाले सिस्टम के लिए अभी से तमाम देश भारत से संपर्क कर रहे हैं। फिलहाल भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट में ब्रह्मोस सबसे ताकतवर मानी जाती है, लेकिन अब पिनाका एक्सपोर्ट के मामले में उसे भी पीछे छोड़ देगा। पिनाका के नए वर्जन को एयर लॉन्च कैपेसिटी से लैस किया जा रहा है, जिससे जंग में भारत की ताकत में बहुत ज्यादा इजाफा हो जाएगा और भारतीय वायुसेना इसका इस्तेमाल कर पाएगी। सुखोई 30, मिराज 2000 और जगुआर विमानों में इसे लैस किया जाएगा और भारत इजरायली हथियारों की जगह अपना खुद का हथियार इस्तेमाल करेगा। वायुसेना फिलहाल इजराइल के रैम्पेज रॉकेट सिस्टम को इस्तेमाल करता है, जिसके जरिए हवा से जमीन में लंबी दूरी तक के टारगेट को निशाना बनाया जा सकता है। ये बेहद दमदार रॉकेट है। रैम्पेज एक सुपरसोनिक हथियार है। सुपरसोनिक का मतलब है कि ये हथियार आवाज से भी ज्यादा स्पीड से टारगेट पर हमला करता है।
भारतीय वायुसेना ने जगुआर लड़ाकू विमान के अलावा रूसी लड़ाकू विमानों सुखोई 30 और मिग 29 को रैम्पेज से लैस किया है। वहीं नौसेना ने मिग 29 नौसैनिक लड़ाकू विमानों के लिए इन घातक मिसाइलों को अपने बेड़े में शामिल किया है। 2020 में चीन के साथ तनाव शुरू होने के बाद भारत ने इसे इजराइल से खरीदा था। भारत इसकी ताकत से इतना प्रभावित हुआ था कि वो इसे इजराइल के साथ मिलकर भारत में बनाने वाला भी था। लेकिन पिनाका की तैनाती के बाद भारत को इन मिसाइलों के आयात की जरूरत नहीं होगी। 1990 में पिनाका मार्क एक के सफल परीक्षण किए गए थे। वहीं कारगिल जंग के दौरान पहली बार युद्ध के मैदान में पिनाका मार्क एक का इस्तेमाल किया गया था। तब इसने दुश्मन सेना में भयंकर तबाही मचाई थी। ऊंचाई पर मौजूद भारी तादाद में पाकिस्तानी टैंक तोपों को कबाड़ में तब्दील कर दिया था। इसके बाद 2000 के दशक में इस सिस्टम को भारी संख्या में सेना में शामिल किया गया। लेकिन अब ये हथियार भारतीय सेना के सबसे घातक हथियारों में से एक हो चुका है। जंग में खासकर ऊंचे इलाकों में पैदल सेना के लिए ये गेम चेंजर हथियार है। इसी वजह से भारतीय सेना चार से पांच साल में पिनाका की दस रेजिमेंट तैनात करने वाली है। तो दोस्तों, भारत के इस स्वदेशी हथियार के एडवांस वर्जन के बारे में जानकर आपको कैसा लगा, कमेंट में जरूर बताएं।